ओम शांति। सुनते हैं आज की बाबा की मुरली के महावाक्यों का Homework. 8 July 2019 की मुरली के Homework. आज प्यारे बाबा ने मुरली में कहा, परमात्म प्यार के अनुभवी बनो तो कोई भी रुकावट रोक नहीं सकती। रुकावटें भिन्न भिन्न पुरुषार्थियों के रास्ते में जो रुकावटें आती हैं उससे पुरुषार्थ की स्पीड कम हो जाती है, डिस्करेज हो जाते हैं, डिप्रेशन हो जाता है, उदासी आ जाती है, मायूसी आ जाती है। तो इन सब चीज़ों से मुक्त होने के लिए परमात्म प्यार के अनुभवी बनो। और परमात्म प्यार का अनुभवी कैसे बने? कईयों को परमात्म प्यार का अनुभव चाहते हुए भी वो कर नहीं पाते। तो परमात्म प्यार का अनुभवी बनने के लिए सबसे पहले जब तक आप देह अभिमान में होंगे तो परमात्म प्यार का अनुभव कभी नहीं होगा। आपको आत्म अभिमानी की प्रैक्टिस बार बार डालनी होगी, फिर आप परमात्म प्यार का अनुभव कर पाएंगे। दूसरा, परमात्मा से क्या-क्या मिल रहा है उसकी प्राप्तियां, संगम युग की प्राप्तियां, बाबा कहते उनको बार बार रियलाइज करें तो उससे देने वाला कितने महान शक्ति है, उसके बहुत प्यार का अनुभव होगा। और तीसरा, इतनी बड़ी भविष्य की राजधानी, 2500 वर्ष का राज्य, एक दिन भी कोई इतना बड़ा स्वर्ग का राज्य दे दे तो भी बहुत बड़ी उपलब्धि है। ये एक दिन नहीं, एक वर्ष नहीं, ढाई हजार वर्ष का राज्य मिल रहा है। उसको जितना गहराई से रियलाइज करेंगे, देने वाले के प्रति पूरे कुर्बान हो जाएंगे। उसके लिए इतना प्यार पैदा होगा जो बात ना पूछें। हर संबंध से बाबा हमारी कितनी पालना कर रहे हैं, उस सब, उस सर्व संबंधों की रस का अनुभव करें, बाबा से वो पालना लेने का अनुभव करें, तो उससे भी परमात्म प्यार बहुत पैदा होगा। क्या क्या एहसान शिव बाबा ने मुझ पर किए हैं, वक्त बेवक्त विभिन्न परिस्थितियों में कैसे बाबा आके खड़े हो गए हैं, कितनी बड़ी बड़ी परिस्थितियों में बाबा ने मुझे बचा लिया। तो ये भी अगर हम रियलाइज करेंगे तो परमात्म प्यार का अनुभव होगा। बाबा की मीठी मीठी बातें, बाबा के गुणों का जितना गहराई से चिंतन करेंगे, एक एक गुण की गहराई में जाएंगे तो भी परमात्म प्यार का अनुभव होगा।
और बाबा ने कहा, विनाशी प्राप्ति के आधार पर सदा संपन्नता का अनुभव करने वाले प्रसन्न चित्त भव। बाबा ने कहा, संगम युग पर जो बाबा से प्राप्तियां हो रही हैं, इसी के लिए तुम्हारा गीत है, पाना था वो पा लिया, चाह क्या बाकी रही। और या दूसरा गीत कहते हैं, प्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्राह्मणों के खजाने में। तो बाबा से ये विनाशी प्राप्तियां, उनको रियलाइज करो, वो चेहरे से चलन से नजर आएंगे। और कुछ भी हो जाए सर्व प्राप्तिवान अपनी प्रसन्नता छोड़ नहीं सकते। तो विशेष जितना रियलाइज करेंगे पाना था सो पा लिया, तो उतना प्रसन्नता स्वतः आपके चेहरे पे नजर आएगी। फिर बाबा ने आज मुरली में कहा, बच्चे बाप से आशीर्वाद व कृपा नहीं मांगनी है, वो तो खुद ही सब कुछ देता है। उससे मांगना माना उसे उसकी ड्यूटी याद दिलाना। बाप टीचर गुरु को याद कर अपने ऊपर आपे ही कृपा करनी है। जितनी याद करेंगे स्वतः ही कृपा बरसती रहेगी। और फिर बाबा ने कहा, माया से खबरदार रहना है, आंखें धोखा देती इन्हें अपने अधिकार में रखना है। और भी बाबा ने आज विशेष बार बार फालतू झरमुई झगमुई की बातों में नहीं जाना है, जितना हो उसके शांत रहना है। मुख में मूलरा डाल दो, कभी भी उल्टा सुल्टा नहीं बोलना है, ना खुद अशांत होना है ना किसी को अशांत करना है, अपने हर बोल पे पूरा ध्यान रखना है। इस तरीके बाबा ने विशेष कहा, देही अभिमानी बनो तो शीतल हो जाएंगे और विकारों की बांस निकल जाएगी, अंतर्मुखी हो जाएंगे। तो ये विशेष बाबा ने आज हम बच्चों को इशारा किया। बाबा कहते मीठे मीठे बच्चे कभी सन्मुख हैं तो कभी फिर दूर चले जाते हैं। सन्मुख फिर वही रहते हैं जो याद करते हैं, क्योंकि याद की यात्रा में ही सब कुछ समाया है। बच्चे गाया जाता है ना, नज़र से निहाल, आत्मा की नज़र जाती है परम पिता परमात्मा में, और कुछ भी उनको अच्छा नहीं लगता। उनको याद करने से विक्रम विनाश होते हैं। तो अपने पर कितनी खबरदारी रखनी चाहिए। याद ना करने से माया समझ जाती है इनका योग टूटा हुआ है तो अपनी तरफ खींचती है, कुछ ना कुछ फिर उल्टा करा देती है। ऐसे बाप की फिर निंदा कराते हैं। <laughs> तो भक्ति मार्ग की वायदा याद रखो, बाबा मेरे तो एक आप दूसरा ना कोई। तो ये है मंजिल, काम करते हुए बाप को याद करना, ये है मंजिल। मंजिल ऊंची है, बच्चों को प्रैक्टिस करनी है, बहुत अच्छी प्रैक्टिस करनी है। ये बाबा ने आज इशारा किया हम बच्चों को, और बच्चों को डायरेक्शन देते हैं, बच्चे फालतू की झरमुई झगमुई बातें नहीं करनी है, तुम बाप की निंदा कराते हो। शांति में कोई निंदा व विक्रम नहीं होता। बाप को याद करते रहने से और ही विक्रम विनाश होंगे। इसलिए अशांत ना खुद हो ना औरों को करो। किसको दुख देने से आत्मा निराज नाराज होती है। बहुत हैं जो रिपोर्ट लिखते हैं, बाबा ये घर में आते हैं तो धम चक्कर मचा देते हैं। बाप लिखते हैं तुम अपने शांति स्वधर्म में रहो। हाँ बच्चे, हातम ताई की कहानी तो सुनी है, उनको कहा तो मुख में मूल डाल दो तो आवाज़ निकलेगा ही नहीं, बोल नहीं सकेंगे। तो बच्चे तुमको तो बस अपना शांति में रहना है और शांति का सागर तो बाबा है, यही विशेष अनुभव करना है। अच्छा जी, ये है Aaj ki Murli Homework। सदा शांत रह के शांति के सागर का अनुभव करना है, परमात्म प्यार का खूब अच्छी तरह अनुभव करना है और पाना था सो पा लिया, ये सारा दिन गीत याद रखना है। ओम शांति।